Special current affairs, जो कि Bihar B P S C sixty eight exam के लिए जो आपको 12 फरवरी को होने वाला है। तो यहाँ पे लगातार आपको Bihar Special Current Affairs की वीडियो डाला जा रहा है, क्योंकि अब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, अब मात्र रिवीजन का टाइम है। तो एक छोटा सा रिवीजन करके आप यदि अपने एग्जाम में जाते हो तो आपको यहाँ से मतलब कि बहुत सारे क्वेश्चन सही करके आ सकते हो। तो आज के वीडियो के लास्ट तक आप बने रहोगे तो यहाँ से एक दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना है। तो आज के वीडियो में आप लोग देखोगे बिहार नगर पालिका चुनाव 2022 के बारे में, इसके साथ साथ बिहार में सड़क नेटवर्क जो कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण पे जारी किया गया है। तो ये सारे क्वेश्चन बीपीएससी में ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं इसी सब टॉपिक से। तो ये दो टॉपिक आज के वीडियो में आपका कवर होगा, तो आप हमारे वीडियो के लास्ट तक बने रहो। इसके साथ साथ ही आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, क्योंकि यह वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं रहेगा, मात्र पाँच से दस मिनट के अंदर ही रहेगा। उसके अंतर्गत आपके दो टॉपिक क्लियर हो जाएंगे, तो ये आपको खुद पता होगा कि कितना अच्छा हो सकता है ये आपके एग्जाम के लिए। तो चलो हम अपने वीडियो की ओर चलते हैं, जो कि बिहार नगर पालिका चुनाव 2022 के बारे में। यदि आप यहाँ से देख कर जाते हो, एक रिवीजन छोटा सा करके जाते हो, तो आप बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ पे सही करके आओगे। तो लास्ट में रिवीजन तो बनता है। तो बिहार नगर पालिका संशोधन अधिनियम 2020 के अनुसार वर्तमान में 19 नगर निगम और अट्ठासी नगर परिषद है। इसके साथ साथ नगर पंचायत एक सौ चौवन है। तो यहाँ पे सबकी संख्या जो कि मैं भी, तो नगर निगम की संख्या कितनी है तो 19। इसके साथ साथ नगर परिषद की संख्या कितनी है तो अट्ठासी, नगर पंचायत की तो एक सौ चौवन। किसके अनुसार? तो बिहार नगर पालिका संशोधन अधिनियम 2020 के अनुसार। इस प्रकार वर्तमान बिहार में कुल दो सौ इकसठ नगर निकाय है। तो नगर निकाय की संख्या कितनी है तो दो सौ इकसठ। इसके साथ साथ बिहार नगर पालिका अधिनियम 2007 के अनुसार बिहार में पहले 12 नगर निगम थी, उनचास नगर परिषद था और इक्यासी नगर पंचायत सक्रिय थे। तो अभी देख रहे हो बिहार नगर पालिका संशोधन 2020, जो कि पहले इसके अनुसार 2007 के अनुसार कितने थे तो 12 नगर निगम, जो कि अब कितने हो गए तो 19 नगर निगम। पहले कितना थे तो उनचास नगर परिषद, अब कितना हो गए तो अट्ठासी नगर परिषद। इसके साथ साथ पहले कितना थे तो इक्यासी नगर पंचायत सक्रिय थे, अब कितने हो गए तो एक सौ चौवन हो गए। तो ये किसके अनुसार है तो 2020 के अनुसार। पहले किसके अनुसार थे तो बिहार नगर पालिका अधिनियम 2007 के अनुसार। आगे की ओर चलते कि बिहार नगर निकाय चुनाव 2022 दो चरणों में हुई। कितने चरणों में हुई? दो चरणों में। इससे पहले वाले वीडियो में यदि आप लोगों ने देखा होगा कि बिहार पंचायत चुनाव कितने चरणों में वो संपन्न हुई, जो कि मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ वहाँ पे। तो यदि ऑप्शन आप लेना चाहते हो तो ऑप्शन ए में ग्यारह, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी तेरह और ऑप्शन सी दस। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे दो। इसके साथ साथ ही अभी जैसा कि मैं बता रही थी कि बिहार नगर निकाय चुनाव 2020 कितने चरणों में हुए तो दो चरणों में। कब कब? तो 18 और 28 दिसंबर को आयोजित करवाया गया था।
इन दो चरणों में 224 नगर निकाय का ही चुनाव करवाया गया था। पहले चरण में एक सौ छप्पन नगर निकाय चुनाव में भाग लिए थे, दूसरे चरण में अड़सठ नगर निकाय का चुनाव हुआ था, जिसमें सत्रह नगर निगम का भी चुनाव हुआ था। इसके इन सत्रह नगर निगम में गया को छोड़कर बाकी सभी नगर निगम में महिला मेयर बनी। गया को छोड़कर बाकी सभी नगर निगम में कौन बनी? तो महिला मेयर बनी। इसके साथ साथ पटना की मेयर सीता साहू और डिप्टी मेयर रेशमी चंद्रवंशी बनी। पटना की मेयर कौन बनी? तो सीता साहू और डिप्टी मेयर रेशमी चंद्रवंशी। इसके साथ साथ बिहार नगर पालिका चुनाव ओसीआर ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन नामक नई तकनीक का इस्तेमाल किया गया। बिहार नगर पालिका चुनाव में ओसीआर, ओसीआर का फुल फॉर्म पूछ देगा तो ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन नामक नई तकनीक का इस्तेमाल किया गया। तो यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट क्या है कि बिहार नगर निगम जो कि यहाँ पे कितने चरणों में हुआ था? बिहार नगर निकाय चुनाव दो चरणों में हुआ था। पहले चरण में एक सौ छप्पन नगर निकाय और दूसरे में अड़सठ नगर निकाय। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ ही गया को छोड़कर बाकी में पट मतलब कि महिला मेयर बनी। इसके साथ साथ पटना की मेयर तो सीता साहू। बिहार नगर पालिका चुनाव में ओसीआर तकनीक का प्रयोग किया गया। इसके साथ साथ कुछ नोट्स है जिसे आप लोग ध्यान से देखो कि अब बिहार में शहरीकरण की दर ग्यारह पॉइंट थ्री से बढ़कर पंद्रह पॉइंट थ्री परसेंट हो जाएगा। अभी हुआ नहीं है, हो जाएगा। कि अभी यदि अभी पूछा जाए शहरीकरण कितना है तो ग्यारह पॉइंट थ्री, यदि ऑप्शन में ग्यारह मतलब कितने होने की संभावना लिखा हो रहेगा तो पंद्रह पॉइंट थ्री परसेंट। तो ये ध्यान से देखना क्वेश्चन। बिहार में शहरों की कुल संख्या कितनी है? तो शहरों की कुल संख्या एक सौ निन्यानवे है। एक लाख या इससे अधिक जनसंख्या वाले शहरों की संख्या छब्बीस है। बिहार में गांवों की संख्या उनचालीस हजार जीरो उनचालीस हजार तिहत्तर है। तो यहाँ पे आपको छोटे छोटे क्वेश्चन जो कि आपको देखने को मिला, तो यहाँ पे दो क्वेश्चन आपको ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि शहरीकरण ग्यारह पॉइंट थ्री से बढ़कर पंद्रह पॉइंट थ्री परसेंट हो गई। इसके साथ साथ यदि पूछा जाएगा बिहार पंचायत मतलब कि बिहार पंचायत चुनाव की बात किया जाएगा तो ग्यारह चरणों में संपन्न हुई। वहीं बिहार नगर निकाय चुनाव पूछा जाएगा तो दो चरणों में, कब कब? तो अठारह और अट्ठाईस दिसंबर। तो आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना कि बिहार पंचायत चुनाव के बारे में बोला जा रहा है या बिहार नगर निकाय के बारे में पूछा जा रहा है। आगे की ओर चलते हैं, जो कि एक टॉपिक इसमें और कवर मैंने करवाया कि बिहार में सड़क नेटवर्क, जो कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार, तो यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, जो कि यदि आपसे पूछा जाता है, क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है सर्वाधिक लंबाई वाला जिला, राष्ट्रीय उच्च परिपथ के अनुसार कौन है? तो पटना। सबसे कम लंबाई वाला जिला शिवहर। यदि राज्य उच्च परिपथ से पूछा जाए फिर भी पटना, सबसे कम तो शिवहर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोनों का आंसर सेम है, तो आप लोग को ये बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन ग्रामीण पथ के अनुसार पूछ दे सर्वाधिक लंबाई वाला जिला कौन है तो मधुबनी, और कम तो अरवल। तो आप लोग देख लेना, यदि राष्ट्रीय उच्च परिपथ के बारे में पूछा जाए और राज्य उच्च परिपथ के बारे में तो दोनों सेम आंसर होंगे। वहीं ग्रामीण पूछ दिया जाए तो मधुबनी अरवल सबसे ज़्यादा कहाँ हो जाएंगे, मधुबनी, और सबसे कम अरवल। तो इसे आप ध्यान से देखना। इसके साथ साथ आप लोग का बीपीएससी एग्जाम से बारह फरवरी को होने वाला है, ये तो आप सभी को पता है। तो जल्दी से जल्दी से अब अब रिवीजन कर लो सारा और एग्जाम अपने अच्छे से देकर रहो और ज़रूर पीटी क्वालिफाई करो। यदि पीटी क्वालिफाई करना है और Bihar Special Current Affairs के बारे में जानकारी लेना है तो आप हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हो। वहाँ पे बहुत सारे वीडियो बिहार करंट अफेयर से रिलेटेड से डाला जा रहा है, जो कि आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करवाएंगे। वहाँ से मतलब बहुत सारे क्वेश्चन बिहार स्पेशल से खासकर बहुत सारे क्वेश्चन लड़ेंगे। तो बिहार स्पेशल करंट के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो करो। तो thank you दोस्तों हमारे साथ लास्ट तक बने रहने के लिए। आपका दिन शुभ हो।